गाइस मार्केट में ना काफी तरह के ओवन्स आते हैं, जिनमें से एक होते हैं OTG ovens which are the best efficient ovens जो कि आपको काफी कम प्राइस में तो मिलते ही है, साथ ही साथ इलेक्ट्रिसिटी भी कम लेते हैं। अब एक जो माइक्रोवेव ओवन है ना, वो आपको लगभग 10 से पंद्रह हजार रुपए चार्ज करेगा 40 लीटर का। वहीं otg oven छह से सात हजार रुपए में स्टार्ट हो जाते हैं आना, सेम 40 लीटर कैपेसिटी वाले। साथ ही साथ माइक्रोवेव के कंपेरिजन में जो otg oven है ना, काफी कम इलेक्ट्रिसिटी में आपका काम चला देते हैं। माइक्रोवेव ओवन्स बेसिकली माइक्रोवेव्स के थ्रू आपके खाने को गर्म करते हैं, बट जो otg ओवन्स है ना, इनमें एक बेसिकली हीटिंग कॉइल लगी होती है, जहां पर कई otg ओवन्स आपको कन्वेक्शन फीचर भी प्रोवाइड करते हैं, सो that जो वो हीट है वो चारों तरफ फैल जाती है एंड आपका खाना पक के तैयार हो जाता है। इसके अलावा जो कन्वेक्शन ओवन्स है ना, वहां पे हीटिंग इवन होती है बिल्कुल, बट otg ओवन्स में ऐसा नहीं होता। जो otg ओवन्स है ना, उसमें वो सारी चीजें मिलती हैं आपको जो एक माइक्रोवेव ओवन में मिलती है, like oven, toaster, griller, baking, rotisserie, convection and so on. बाकी गाइस अगर आप एक otg oven लेना चाहते हो देन वीडियो को पूरा जरूर देखना। इन टुडेज वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ इंडिया के top 5 best otg ovens in 2023। वैसे सभी ओवन्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, बट मेक श्योर वीडियो को पूरा जरूर देख लेना सो that आपको क्लियर हो जाए कौन सा ओवन आपको परचेस करना है। बाय गाइस चलिए let's get started. Top 5 best otg oven in india 2023 की लिस्ट में नंबर 5 पे आता है Inalsa का मास्टर शेफ otg oven, जो कि आपको 30 लीटर कैपेसिटी में देखने को मिल जाता है। Inalsa का ये OTG oven stainless steel body design में आता है। सामने की तरफ आपको ग्लास डोर देखने को मिल जाएगा। टेम्परेचर कंट्रोल, टाइमर वगैरह के आपको सभी नॉब्स सामने की तरफ मिल जाते हैं। यहाँ पर ये जो ओवन है ना, 1600 वॉट की वेटेज के साथ आता है। आपको 4 स्टेज सेलेक्टर मिल जाता है, एक टेम्परेचर कंट्रोल के लिए नॉब मिल जाता है, फंक्शन सेलेक्टर मिल जाता है एंड साथ के साथ टाइमर मिल जाता है। अब ये जो ओवन है ना, इसमें आपको कन्वेक्शन फैन तो मिलता ही है, साथ के साथ रोटेसरी का ऑप्शन भी मिल जाता है, सो that आप चिकन या फिर पनीर टिक्का टाइप की कोई भी रोटेसरी वाली चीज बनाना चाहो बना सकते हो। शट ऑफ बेल मिलती है। इसका जो टाइमर है ना, वो 60 मिनट तक का मिल जाता है आपको। इस ओवन के साथ आपको ऑलमोस्ट सारी एसेसरीज मिलती है। यहाँ पर 2 रैक पोजीशन है तो 6 वे कुकिंग सेटिंग्स मिल जाती है। साथ के साथ यहाँ पर आप इस ओवन में ऑलमोस्ट सारी चीजें कर पाओगे, लाइक लगभग 9 इंच तक का पिज्जा बना सकते हो आप, बेकिंग, ग्रिलिंग, टोस्टिंग, रोटेसरी वगैरह काफी सारी चीजें हो जाती है। Inalsa का ये ओवन आपको 2 इयर्स की वारंटी प्रोवाइड कर देता है एंड आपसे कॉस्ट करता है 5300 रुपीज। तो अगर आपको 30 लीटर तक का एक सिंपल सोवर सस्ता otg oven purchase करना है देन Inalsa का ये वाला ओवन डेफिनेटली परचेस कर सकते हो। Now guys here comes the fourth one which is Borosil Prima. Guys Borosil का ये जो ओवन है ना, लुक वाइज Inalsa से थोड़ा सा अच्छा निकल के आता है। वैसे फुल बॉडी स्टेनलेस स्टील में आती है, सामने की तरफ सेम ग्लास डोर मिल जाता है। जिस वेरिएंट की मैं बात कर रहा हूँ ये 42 लीटर्स की कैपेसिटी के साथ आता है। वैसे इसमें आपको कुछ 6 से 8 कैपेसिटी के अलग अलग वेरिएंट्स मिल जाते हैं, तो according to your budget and capacity आप कोई भी कैपेसिटी सेलेक्ट कर सकते हो। बोरोसिल का ये ओवन भी grill, bake, toast and roast जैसी सारी चीजें कर पाएगा। आपको यहाँ पर कन्वेक्शन फीचर तो मिलता ही है, साथ के साथ रोटेसरी भी मिल जाती है फॉर ग्रिलिंग एंड ऑल।
सिक्स स्टेज हीटिंग ऑप्शन मिलता है, एडजस्टेबल टेम्परेचर कंट्रोल नॉब मिल जाएगा एंड सेम सिक्सटी मिनट तक का आपको टाइमर मिल जाता है। बाकी एक फंक्शन नॉब मिलता है जहाँ पर छह तरह के अलग अलग हीटिंग ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हो। बाकी ऑलमोस्ट सारी एसेसरीज मिल जाती है जो कि हमें एक ओवन में मिलनी चाहिए। बाकी एज आई टोल्ड यू, अगर आपकी फैमिली में ज्यादा लोग हैं, आपको 42 लीटर्स तक का ओवन लेना है या आपको ज्यादा खाना एक बार में बनाना है तो आप बोरोसिल का ये वाला माइक्रोवेव ओवन भी चेकआउट कर सकते हो। बट मेरे हिसाब से थोड़ा सा कॉस्टली आता है, लाइक 2000 वॉट की वेटेज में मिलेगा एक तो। एंड यहाँ पर भी आपको सेम टू इयर्स की वारंटी मिलती है। बोरोसिल का प्राइमा ये वाला जो ओवन है ना 42 लीटर्स वाला आपको एट थाउजेंड रुपीज के आसपास मिल जाता है। इनका 30 लीटर वेरिएंट साढ़े सात हजार के आसपास मिलता है। बट जितना ज्यादा इसका प्राइस है ना उतने फीचर्स नहीं देता ये, सो दैट फोर्थ नंबर पर रखा है। बट हाँ, अगर ये आपको सिक्स थाउजेंड रुपीज के आसपास मिल जाए then you can check it out. Now guys, here comes the third one which is Bajaj Majesty OTG oven. Guys, Bajaj Majesty ये जो ओवन है ना फुल्ली स्टेनलेस स्टील बॉडी में आता है। सामने की तरफ आपको जो हैंडल डोर मिलता है उसका पूरा outer part silver ABS plastic में आता है। Temperature control and timer knobs मिलते हैं, साथ के साथ फंक्शन नॉब भी मिलता है। यहाँ पर इस वाले ओवन में भी आपको कन्वेक्शन एंड मोटराइज रोटेसरी दोनों मिल जाती है। 1800 वॉट्स की वेटेज पे आता है। बाकी यहाँ पर आपको cooking tray, grill and barbecue tray, tong and square rods वगैरह सब कुछ मिलती है। यार बजाज की तरफ से ये जो ओवन है ना मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है बजट कंज्यूमर्स के लिए, because not only the look, आपको प्राइस के हिसाब से एक अच्छी ब्रांड वैल्यू मिलेगी। 35 लीटर वाला वेरिएंट इनका एट थाउजेंड रुपीज के आसपास आ जाता है एंड 28 लीटर वाला भी लगभग सेम प्राइस में आता है। टू इयर्स की आपको वारंटी मिलती है बजाज की तरफ से। एंड डेफिनेटली इस वाले ओवन में भी सारी चीजें हो जाती है, लाइक टोस्टिंग हो गया, ग्रिलिंग हो गया, बेकिंग हो गया, ओवन हो गया। तो अगर आपको मीडियम कैपेसिटी का कोई budget friendly OTG oven purchase करना है एंड ड्यूरेबल भी चाहिए, लाइक वो लॉन्ग लाइफ चले, तो डेफिनेटली बजाज का मेजेस्टी परचेस कर सकते हो। Now guys, here comes the second one which is Agaro Grand Oven. Guys, Agaro का ये जो OTG oven है ना काफी ज्यादा कैपेसिटी बजट में दे देता है। ऑलमोस्ट सारे फीचर्स आते हैं इसमें जो बाकी OTGs में आ जाते हैं। अगारो का ये वाला जो मॉडल है ना बेसिकली ग्रैंड मॉडल है। 40 लीटर की आपको कैपेसिटी देखने को मिल जाती है यहाँ पर। इसमें भी आपको मोटराइज रोटेसरी मिलती है एंड कन्वेक्शन फैन मिलता है। सामने की तरफ आपको प्रीमियम फिनिश में ग्लास डोर मिल जाता है विद स्टेनलेस स्टील हैंडल। तीन नॉब्स दिए हुए हैं, लाइक वन तो फंक्शन नॉब है जहाँ पर सिक्स हीटिंग मोड्स मिलते हैं आपको। उसके अलावा टेम्परेचर कंट्रोल एंड टाइमर मिल जाता है। टाइमर 60 मिनट्स का ही आता है। बाकी आपको फोर हीटिंग रॉड्स मिलती है इसके अंदर जो कि आपके खाने को काफी जल्दी गर्म कर देती है। अंदर की तरफ इल्यूमिनेटेड चैम्बर मिलता है, तो अंदर की तरफ पूरी लाइटिंग मिलती है आपको, लाइक ऑल OTG ovens. यहाँ पर आप रोटेसरी, बेकिंग, ग्रिलिंग, टोस्टिंग सारी चीजें कर सकते हो। ब्लैक कलर के स्टेनलेस स्टील बॉडी में आता है। यार लुक वाइज काफी प्रीमियम लगता है। एसेसरीज भी ऑलमोस्ट सारी आ जाती है यहाँ पर। प्राइस की बात करूँ, फोर्टी लीटर वाला वेरिएंट आपको सिक्स थाउजेंड रुपीज में मिल जाता है एंड वन ईयर की वारंटी मिल जाती है। बट तीन सौ चार सौ रुपए बढ़ाकर आप एक से दो साल की वारंटी एक्सटेंड भी करवा सकते हो यहाँ पर। यार ये जो OTG oven है ना best budget and value for money oven लगा मेरे को, because six thousand rupees के बजट पे आपको ऑलमोस्ट सारी चीजें मिलती है, साथ के साथ फोर्टी लीटर की कैपेसिटी भी मिल जाती है।
Well guys, here comes the last and the best one, which is Philips 36 litre digital OTG. Guys, Philips का ये जो OTG है ना, नंबर वन पे रखने का सबसे बड़ा रीजन है, यहाँ पर आपको सारे फ्यूचरिस्टिक लुक मिलते हैं, साथ ही साथ डिजिटल डिस्प्ले मिल जाती है सामने की तरफ। यहाँ पर भी आपको टेम्परेचर कंट्रोल, कन्वेक्शन मोड मिल जाता है एंड ऑप्टी टेम्परेचर टेक्नोलॉजी भी मिलती है, जो कि हीटिंग को इवन बनाती है। गाइस बेसिकली जो कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन है ना, हीटिंग वहीं पर इवन रहती है, लेकिन इस वाले ओवन में भी हीटिंग काफी हद तक इवन हो जाती है because of this technology. तो जो भी ब्राउनिंग एडजस्टमेंट हो गया या फिर जो खाना है काफी क्रिस्पी निकल के आता है। इसमें भी आप बेकिंग, टोस्टिंग, रोस्टिंग, ब्रोलिंग सारी चीजें कर सकते हो। आपको 10 प्रीसेट मेन्यूज मिल जाते हैं यहाँ पर, जो कि थ्रू अ टच आप कंट्रोल कर पाओगे। टेम्परेचर कंट्रोल एंड टाइमर मिल जाता है सामने की तरफ। इसमें आपको seven level of heating function मिलते हैं। 2000 वॉट की वेटेज के साथ आता है ये। यहाँ पर फिलिप्स के इस वाले ओवन के साथ आपको जो वारंटी मिलती है वो टू इयर्स की मिल जाती है। प्राइस की बात करूं थर्टीन थाउजेंड रुपीज में आता है। अब देखो, आप एक अच्छे ब्रांड की तरफ से ज्यादा पैसे पे करके एक value for money, durable and long life चीज लेना चाहते हो, देन फिलिप्स का ये वाला otg oven आपको मैं रिकमेंड करता हूँ। बट जो प्राइस है ना काफी ज्यादा है, सो दैट ये सबके लिए नहीं है। लाइक जिसको बजट में रहते हुए एक otg oven परचेज करना है वो AGARO GRAND, Bajaj Majesty, Inalsa या फिर बोरोसिल में से कोई भी ले सकता है। बट जिसको बजट का कोई इशू नहीं है उसको best otg oven से मतलब है, वो फिलिप्स का ये वाला otg oven परचेज कर सकता है। नहीं तो best value for money OTG oven की बात करूं तो उनमें अगारो एंड Bajaj Majesty निकल के आते हैं। लास्टली अगर आपको बोरोसिल एंड Inalsa सस्ता मिल जाए तो आप वो भी परचेज कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक्स तो दे ही दिए मैंने। होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, नीचे कमेंट्स में को बताओ और किस टाइप के आप वीडियोस देखना चाहते हो। मैं डेफिनेटली आपके कमेंट्स रीड करके उन पर वीडियो डेफिनेटली बनाऊंगा। बाकी आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूँ आप लोगों से जल्दी ही किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में।